आप सभी का स्वागत है English Adhikari प्लेटफॉर्म पर। आज हम लोग 21, 22, 23, 24 अगस्त के सभी मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स को देखने वाले हैं। जो भी बच्चे नए हैं मैं उनको बता दूं, अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो हमारा जो telegram group है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस पर जाकर, ग्रुप पर जाकर आप बिल्कुल पुराने नए सारे करंट अफेयर्स देख सकते हैं पीडीएफ के, आपको सब मिल जाएगा। और हमारी ऐप है English Adhikari, उस पर भी डेली वीकली मंथली हम लोग करंट अफेयर्स डालते हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। और ऐप पर आपको तमाम प्रकार के English Medium के एमपीपीएससी के प्री प्लस मेंस के कोर्सेज भी मिल जाएंगे, वो भी देख सकते हैं। कोई समस्या आने पर इस नंबर से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा Instagram page भी है और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर भी हम लोग करंट अफेयर्स डाल देते हैं। तो ये नंबर है, कोई समस्या आने पर इससे कांटेक्ट कर सकते हैं। सबसे पहले लास्ट क्लास के करंट अफेयर्स को रिवाइज करेंगे। लास्ट क्लास का हमारा सबसे पहला करंट अफेयर का क्वेश्चन क्या था? नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल 2022 मध्य प्रदेश की कौन सी सिटी में ऑर्गेनाइज होगा? तो national science film festival Madhya Pradesh के भोपाल में ऑर्गेनाइज होगा। ये पांच दिन चलने वाला फेस्टिवल होगा 22 से 26 अगस्त। तो जब अभी ये वीडियो बन रही, जब आप लोग उम्मीदें देखेंगे तो ये फेस्टिवल चल भी रहा है, है ना। तो 22 से 26 अगस्त 2022 को ये पांच दिन का फेस्टिवल है, भोपाल में इसका आयोजन होगा। ये वाली बात मैंने आपको बता दी थी। चलिए सेकंड क्वेश्चन लास्ट क्लास का देखते हैं। कौन सी मध्य प्रदेश की ऐसी सिटी है जहां पर जो बीमार पौधे और जो पेड़ होंगे उनको ट्रीट करने के लिए ट्री एम्बुलेंस शुरू की गई है? तो मध्य प्रदेश की पहली ट्री एम्बुलेंस इंदौर में शुरू की गई है। और ये जो आप देख रहे हैं, ये जो आप व्हीकल देख रहे हैं, इस गाड़ी के अंदर टंकियां रखी हैं, पानी की टंकियां हैं, दवाइयों की टंकियां हैं, इसके अलावा लिक्विड मैन्योर इसमें होगा और यही बीमार पेड़ पौधों पर छिड़की जाएंगी। ठीक है, तो ये भी हमने बात कर ली थी। तो इसका सही जवाब है इंदौर में ट्री एम्बुलेंस की व्यवस्था शुरू की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं, इंडिया की पहली premium electric bus service Newgo brand की कौन सी दो सिटीज के बीच में शुरू की गई? Newgo brand electric vehicle service, electric bus service है। और मैंने आपको बताया था एक बार इस बस को चार्ज कर दो पूरा तो 250 किलोमीटर तक चलती है, जो कितना ज्यादा है, कितना अच्छा है। और इंदौर से भोपाल के बीच में ही शुरू की गई है। और इसका मैंने आपको प्राइस भी बता दिया था, जो फेयर इन्होंने डिसाइड किया 350, जो कि काफी कम है इंदौर भोपाल के बीच में दूसरे कन्वेंशनल जो पेट्रोल और डीजल से चलने वाली गाड़ियां हैं उनके कंपेरिजन में। और बिल्कुल ये एक रेवोल्यूशनरी चीज है। और भी हम समय पर देखेंगे कि अलग-अलग सिटीज में अब इलेक्ट्रिक बसेस आना शुरू हो जाएंगी। नेक्स्ट बात करें तो लास्ट क्वेश्चन हमारी लास्ट की क्लास का करंट अफेयर का था, first fully functional literate tribal district. तो देश की ऐसा, देश का ऐसा पहला ट्राइबल जिला, ट्राइबल जिला मतलब कौन सा जिला जहां पर हम देखते हैं कि अधिकतर पॉपुलेशन ट्राइबल हो, और ऐसा कौन सा देश का पहला ट्राइबल जिला है जिसमें 100% लोग फंक्शनली लिटरेट हो गए हैं, तो मंडला। और मैंने आपको बताया था कलेक्टर जो मंडला की हर्षिका सिंह, उनके बहुत जबरदस्त एफर्ट रहे और उन्होंने इलिटरेसी से आजादी का एक कैंपेन जो शुरू किया, उसके अंतर्गत 2.25 लोगों को, अ, 2.25 लाख लोगों को हमने देखा कि दो सालों में इन्होंने लिटरेट बनाया। और लिटरेट बनाया का क्या मतलब है कि अब वो अक्षर भी पढ़ सकते हैं, लिख भी सकते हैं, साथ-साथ नंबर्स जो होते हैं उनको भी पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, काउंट कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी सफलता।
चलें अब हम 21, 22, 23, 24 अगस्त के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा था, recently who among the following has been appointed as the general secretary of Indian handball association. तो इंडियन हैंडबॉल एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी एक ऐसे व्यक्ति बन गए हैं जिसका निश्चित रूप से जिनका मध्य प्रदेश से संबंध है, तभी हम इनको MP Current Affairs में पढ़ रहे हैं। और उनका नाम क्या है? उनका नाम है प्रीतपाल सलूजा। तो ये है प्रीतपाल सलूजा साहब, मध्य प्रदेश हैंडबॉल एसोसिएशन से संबंधित भी हैं, मध्य प्रदेश हैंडबॉल एसोसिएशन से संबंधित, और अब ये इंडियन हैंडबॉल एसोसिएशन में जनरल सेक्रेटरी बन गए हैं, ठीक है ना। और ये इंदौर से संबंध रखते हैं, इसलिए हम लोग इनको डिस्कस कर रहे हैं। इंडियन हैंडबॉल एसोसिएशन 1972 में एस्टेब्लिश हुआ था, लेकिन ये काम का आपका फैक्ट नहीं है। आपके लिए ये काम का है कि व्यक्ति का नाम क्या है, प्रीतपाल सलूजा, और कहां से संबंध रखते हैं, इंदौर से। चलिए, क्योंकि हमने ऑप्शंस में यहाँ पर कुछ बहुत जरूरी नाम देखे और इनमें निश्चित रूप से आप क्वेश्चन एक्सपेक्ट कीजिए, दो तीन तो ऐसे नाम है कि इसमें बहुत ज्यादा चांसेस है कि आपको इस साल अगले साल जितने एग्जाम होने वाले, क्योंकि बस अब एग्जाम आने ही वाले हैं। आप देख रहे हैं हर बार आपके मामा जी हर जगह जगह जाके एक लाख एक लाख देंगे, हम एक लाख नौकरियां देंगे, हर जगह बोल रहे हैं। तो अब मेरे को भी लग नहीं रहा है, मतलब वो ऐसा तो मतलब कैसा कर रहे हैं कि हर जगह ही जा जाके बोल रहे हैं, मतलब ये तो बात सही है कि उनको कुछ भी हो गया है, लेकिन वो देंगे ये बात जरूर है, क्योंकि अब चुनाव का सीजन आने वाला है, तो जल्दी वो मौका आएगा जब आप लगातार बैक टू बैक एग्जाम दोगे। तो बिल्कुल ये सारी चीजें जो अभी हम देखने वाले हैं, इनमें से देखना आपको कोई ना कोई क्वेश्चन दिख जाएगा। चलिए आते हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो एमपी क्रिकेट एसोसिएशन के अंतर्गत हमारा एक ऑप्शन वाले व्यक्ति का उसमें नाम है, तो हम पढ़ते हैं MP cricket association established as Holkar cricket association in 1941 in Indore. तो जो मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन है वो जब एस्टेब्लिश हुआ था तो उसका नाम था होलकर क्रिकेट एसोसिएशन। इसको जो लास्ट इंदौर के महाराजा थे, है ना, इंदौर स्टेट के लास्ट महाराजा यशवंत राव होलकर सेकंड, उन्होंने इसको क्रिएट किया था होलकर क्रिकेट एसोसिएशन को 1941 में। और ये एमपी क्रिकेट एसोसिएशन कब बना? 1956 में बना। और अगर मैं फर्स्ट चेयरमैन की बात करूं, ये बड़ा प्रोमिनेंट क्वेश्चन होता है क्योंकि जो करंट चेयरमैन है उनका नाम अभिलाष खांडेकर है, लेकिन ये समय के साथ आप भी समझदार हो, बदलते जाएंगे। लेकिन मैं बार बार बोलता हूं जो व्यक्ति फर्स्ट होता है ना, एमपीपीएससी फर्स्ट पर ज्यादा फोकस करता है। जैसे फर्स्ट नीति आयोग के वाइस चेयरमैन बता दो, फर्स्ट पर ज्यादा फोकस करता है, क्योंकि उसके खुद के जो लोग बैठे रहते हैं एग्जाम बनाने वाले, वो तो खुद अपडेटेड नहीं रहते, तो वो रिस्क नहीं लेते कि भाई हमको खुद को नॉलेज हो नहीं हो, वैसे भी वो गलतियां करने में माहिर है, इसलिए वो फर्स्ट वाला पूछ लेते कि भाई ये तो नहीं बदलेगा कम से कम। तो फर्स्ट चेयरमैन कौन मध्य प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन की बात करें तो सी के नायडू साहब। मैं आपको बता दूं ये जो सी के नायडू साहब हैं ये इंडियन टेस्ट क्रिकेट टीम के भी फर्स्ट कैप्टन रहे थे। इंडियन टेस्ट क्रिकेट टीम के फर्स्ट कैप्टन भी कभी आपसे कोई पूछे तो सी के नायडू बताना। इनकी बेटी चंद्रा नायडू, तो जो चंद्रा नायडू है इनकी बेटी, उनका हाल ही में निधन हुआ है और हम देखते हैं कि वो फर्स्ट फीमेल क्रिकेट कमेंटेटर थी। तो भाई देखो पूरा खानदान में सब लोग खतरनाक लोग हैं, सब लोग टैलेंटेड लोग हैं, सबने कुछ ना कुछ फर्स्ट किया हुआ है। तो इनने क्या बोला, एक तो ये फर्स्ट चेयरमैन है एमपी क्रिकेट एसोसिएशन के, और हमने बोला भाई इंडियन टेस्ट क्रिकेट टीम के फर्स्ट कैप्टन है सीके नायडू, और उनकी बेटी फर्स्ट फीमेल क्रिकेट कमेंटेटर जिनका हाल ही में निधन हुआ है।
चलें तो यहाँ पे करंट चेयरमैन कौन है? Abhilash Khandekar, first chairman C K Naidu, first secretary M M Jagdale साहब। एम एम का मतलब माधव सिंह माधवराव जगदले। अच्छा, chairman of MP Olympic committee, क्योंकि यहाँ पर एक नाम दिया था रमेश मेंदोला, तो रमेश मेंदोला साहब कौन है? तो chairman of Madhya Pradesh Olympic committee कभी भी एग्जाम में पूछ लेगा आपसे, रमेश मेंदोला करिएगा। फिर एक नाम आपको यहाँ पर दिया हुआ है जो है चंद्रकांत पंडित, बड़ा ही लाइमलाइट में है नेम भाई, बहुत लाइमलाइट में क्यों है? क्योंकि कुछ दिनों पहले अगर आप करंट अफेयर्स से डेली जुड़े हैं तो कुछ समय पहले, डेली तो अब हम वीडियो नहीं डालते हैं, लेकिन जब भी डालते हैं तो आप देखते हैं कि पूरे करंट अफेयर्स जो इंपॉर्टेंट वाले बिल्कुल सब कवर करते हैं। आपको बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं कि सर गैप में वीडियोस आती, कोई बात नहीं, गैप में आती उससे क्या फर्क पड़ता है। अभी करंट अफेयर्स का माहौल तो बनने दो कि जब हम पूरे साल भर के भी देखेंगे तब रोज रोज वीडियो डालेंगे। अभी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन जो मध्य प्रदेश के लेवल पे आते हैं तो हम देखते हैं कि एक आध कोई इंपॉर्टेंट न्यूज आती है एक दिन में। अब एक क्वेश्चन के लिए तो वीडियो बनाना समझदारी नहीं, तो इसलिए क्लब करके जो तीन चार दो तीन दिन होते हैं उस पर हम एक वीडियो डालते हैं, इसमें चार पांच क्वेश्चन का अक्यूमुलेशन रहता है और यही समझदारी भी है। बाकी बिल्कुल निश्चिंत रहे, सारे करंट अफेयर्स के क्वेश्चन आप देखोगे, आप पेपर उठाना पिछला वाला भी जो हो चुका है, मैंने telegram group पे बता दिया था कि डायरेक्ट क्वेश्चन जो हमने करंट अफेयर पिछले एग्जाम के लिए देखा था वहीं से आया है और इस बार भी ऐसा ही होगा, तो निश्चिंत रहें, उसके लिए परेशान नहीं होना है। चलिए वापस अपनी बात पर आते हैं। तो अगर आप लोग जुड़े रहते तो चंद्रकांत पंडित साहब का नाम आया था। मध्य प्रदेश ने पहली बार आज तक के रणजी ट्रॉफी के इतिहास में पहली बार मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी जीती है। मुंबई के साथ फाइनल मैच हुआ था, एमपी जीत गई थी पहली बार। चंद्रकांत पंडित कोच थे एमपी क्रिकेट टीम के और कैप्टन कौन थे? आदित्य श्रीवास्तव, मैंने आपको बार बार बताया था। और ये जो चंद्रकांत पंडित साहब है अभी ये फिर से ट्रेंडिंग चल रहे हैं। क्यों चल रहे हैं ट्रेंड में? इसलिए क्योंकि ये कोलकाता नाइट राइडर्स जो आईपीएल की टीम है उसके कोच भी सिलेक्ट कर लिए गए हैं। तो ये जो एमपी रणजी ट्रॉफी टीम को इन्होंने जितवाया तो अब इनको आईपीएल में सिलेक्ट कर लिया गया। लेकिन दोनों ही जो फॉर्मेट होते हैं उसमें बहुत फर्क है। रणजी ट्रॉफी आप समझते हो कि वो एक टेस्ट फॉर्मेट है, स्लो गेम है, आईपीएल 20 ओवर क्रिकेट है, लेकिन ये अच्छी बात है कि उनको सिलेक्ट किया गया है। तो चंद्रकांत पंडित साहब ये एमपी टीम जो रणजी ट्रॉफी जीती है उसके कोच थे और अब इनको कोलकाता नाइट राइडर्स का कोच भी सिलेक्ट कर लिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। इंडिया का पहला सोलर पावर्ड वैक्सीनेशन सेंटर कहां पर बनाया गया? सबसे पहली बात करें वैक्सीनेशन सेंटर में सोलर पावर की क्या जरूरत है। देखें जो वैक्सीन्स होती हैं उनको बहुत ही ज्यादा लो टेम्परेचर्स पर रखना पड़ता है, वरना वो खराब हो जाएंगी। लो टेम्परेचर पर कैसे रखोगे? कोल्ड स्टोरेज जो मशीन्स होती हैं, यूनिट्स होती हैं, उनमें रखोगे, है ना, कोल्ड स्टोरेज रूम्स में रखोगे। लेकिन कोल्ड स्टोरेज रूम्स को बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है। अब अगर आप कन्वेंशनल इलेक्ट्रिसिटी की बात करो तो आपको मालूम होगा, जैसे अभी हाल ही की मैं बात बताऊं, मैं भोपाल में हूं, भोपाल में इतनी जबरदस्त कुछ दिन पहले, एक दो दिन पहले इतनी जबरदस्त बारिश हुई, इतनी जबरदस्त हवाएं चली कि पूरी लाइट चली गई। इनफैक्ट आज मैं पेपर पढ़ रहा था तो पता है उसमें क्या लिखा था कि 1973 के बाद से, यानी 49 साल बाद ऐसा हुआ है कि भोपाल की लाइट 28 घंटों के लिए लगातार गई थी और ऐसा सच में नहीं हुआ। मैं पर्सनली इतना, इतने समय से देख रहा हूं, मतलब मैं तो बचपन से ही भोपाल में हूं, तो मेरा भी जीवन निकल गया, जाती थी लाइट, कभी कभार बहुत लंबा गया हो, बचपन का तो याद नहीं, लेकिन जब से मुझे होश है तो बिल्कुल इतना लंबा कभी लाइट नहीं गई थी, लेकिन 28 आवर्स तक सोचो लाइट नहीं थी। और फिर विदिशा, सीहोर, रायसेन, यहां से टीम्स को बुलाया गया, लोगों को बुलाया गया, इलेक्ट्रीशियंस को गवर्नमेंट के द्वारा, और तब जाके 400 टीमें पूरे भोपाल में लगाई गई, जिन्होंने फिर उसको हर जगह से सही किया, फिर लाइट आई है। तो अब आप सोचें कि ऐसी स्थिति में तो भाई वैक्सीन पूरी खराब हो जाएंगी, उनको इतना ज्यादा समय थोड़ी ना आप इतने हाई टेम्परेचर में छोड़ सकते हो, तो खराब ही हो जाएंगी। और इसलिए ऐसा ना हो, इसलिए सोलर पावर अब वैक्सीन हाउसेज में उनको रखा जाएगा। तो दो ऐसे वैक्सीन हाउसेज को ट्रायल स्टेज में शुरू किया जा रहा है, एक बिहार में और एक एमपी के ग्वालियर में। तो पुणे, दिल्ली, भोपाल की टीम टीमें अभी गई थी ग्वालियर, और ग्वालियर में जो वैक्सीन हाउस है जहां पर वैक्सीन को स्टोर करते हैं वहां पर सोलर पावर लगा के आए हैं और ये ट्रायल स्टेज पे शुरू किया है। अगर सफल होते हैं तो पूरे देश के वैक्सीन हाउसेज में सोलर पैनल्स ऊपर लगा दिए जाएंगे। तो देखो इसका सही जवाब क्या है, इंडिया का पहला सोलर पावर्ड वैक्सीनेशन सेंटर कहां पर? तो इंडिया का पहला solar powered vaccination centre Gwalior में। आइए पढ़ते हैं। Under a trial project two vaccine houses in the country have been identified where solar plants have been installed, one in Bihar and other in Gwalior in MP. तो बिहार और ग्वालियर में क्या करेंगे, वैक्सीन जो हाउस है वहां पर सोलर प्लांट लगा देंगे। इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि बिजली भी बचेगी, क्योंकि सोलर पैनल है तो आपको मालूम है बिजली भी बचना है, वो तो भाई नेचुरल है। और नेक्स्ट बात करें तो ये वैक्सीन को डैमेज होने से बचाएंगे, क्योंकि जब बिजली में फ्लक्चुएशन आएंगे तो वैक्सीन खराब नहीं होगी कि पता चला लाइट नहीं तो वैक्सीन इतनी हजारों करोड़ों की खराब होगी। नेक्स्ट बात करें, अच्छा क्योंकि हम लोग वैक्सीनेशन की बात करें, इंडिया का पहला चाइल्ड फ्रेंडली वैक्सीनेशन सेंटर कौन सा है? चाइल्ड फ्रेंडली का मतलब है कि यहां पर इस प्रकार से जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, जैसे बच्चों के लायक कुर्सियां हैं, बच्चों के लायक जो बैठने के टेबल्स हैं, वो सब व्यवस्था यहां पर उपलब्ध है। तो child friendly vaccination centre India का पहला जबलपुर में बनाया गया। डॉक्टर्स को भी यहाँ पे ट्रेनिंग दी गई थी बच्चों से डील करने के लिए। Which municipal corporation ranked first in solar power generation in green index, क्योंकि सोलर पावर की भी बात हो रही है, ये कुछ दिन पहले करा हुआ क्वेश्चन था। मध्य प्रदेश सरकार ने ग्रीन इंडेक्स शुरू किया है। ग्रीन इंडेक्स के अंतर्गत ये अलग अलग रैंकिंग रिलीज करते हैं, जैसे अभी सोलर पावर में रैंकिंग रिलीज की थी, अलग अलग म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को बोला था कि आप अपना डेटा सबमिट करो कि आपके पास कितना सोलर पावर आप जनरेट करते हो, और सबसे ज्यादा सोलर पावर जनरेट होती है मध्य प्रदेश में इंदौर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा बाईस लाख तीस तीस हजार किलोवाट। और मैंने आपको बताया तो ये बहुत ज्यादा है, दूसरा कोई इसके आसपास भी नहीं है। ग्वालियर में है 6000 किलोवाट, बस बस केवल 6000 किलोवाट, और वहां पर आप देखो बाईस लाख तीस हजार किलोवाट केवल इंदौर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन अकेले प्रोड्यूस कर रहा है। तो इसलिए ये फर्स्ट आए थे। फिर कंट्री का पहला सोलर पावर्ड किचन विलेज, अब देखो क्या बोला है, Solar powered kitchen village. Kitchen village क्या होता है सर? देखो सोलर पावर्ड विलेज तो बहुत सारे हैं, है ना, सोलर पावर्ड विलेज बहुत सारे, बहुत सारे ऐसे गांव हैं जहां पर सोलर पावर से हम देख रहे हैं पूरे घर, जो गांव के जो घर वगैरह हैं वो चल रहे हैं। लेकिन किचन विलेज का मतलब है कि ऐसा विलेज जहां पर खाना भी सोलर पावर की मदद से बन रहा हो। ये बहुत बड़ी बात है कि खाना भी सोलर पावर से बन रहा है, तो वो है बांचा विलेज जो कि बैतूल जिले में आता है। तो बांचा विलेज बैतूल जिले में जो आता है, ये कंट्री का पहला सोलर पावर्ड किचन विलेज है। इंडिया का पहला सोलर पार्क, अब तो बहुत सारे सोलर पार्क है, गणेशपुरा राजगढ़ में इंडिया का पहला सोलर पार्क लगा था, ये आपको मालूम होना चाहिए। ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कभी भी आ जाते हैं। इस साल पटवारी का एग्जाम होगा, एसआई का एग्जाम होगा, पीएससी का एग्जाम होगा और असिस्टेंट रजिस्ट्रार का एग्जाम होगा, बहुत सारे एग्जाम होंगे, आईईएस एग्जाम होगा, आईईएस कह रहा हूं सॉरी, जो मध्य प्रदेश इंजीनियरिंग सर्विसेज एग्जाम है, state level engineering service exam है, उसकी बात मैं कर रहा हूं, आईईएस नहीं, तो वो भी होगा। तो उसमें भी ये सब क्वेश्चन बिल्कुल आ सकते हैं, बिल्कुल एक्सपेक्ट करें आप। तो क्या बोला मैंने, इंडिया का पहला सोलर पार्क गणेशपुरा राजगढ़। चलें नेक्स्ट बात करें। अब क्योंकि हम लोग सोलर पावर प्रोजेक्ट की बात कर रहे हैं तो निश्चित रूप से हमको रीवा अल्ट्रा सोलर प्रोजेक्ट को तो बिल्कुल हम लोग इसको बिना डिस्कस किए आगे बढ़ ही नहीं सकते। तो ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट है और ये साढ़े सात सौ मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट है। तो 250 फिफ्टी इंटू थ्री यानी दो टू फिफ्टी यूनिट्स की तीन यूनिट्स यहां पर लगी हुई है जो सोलर पावर प्रोड्यूस करती हैं और टोटल 750 मेगावाट प्रोड्यूस करते हैं। ये गुड़ तहसील रीवा में आर यू एम एस एल इसको बोलते हैं। और जो भी प्रोडक्शन हो रहा है जैसे 750 मेगावाट का, तो उसका 24% आर यू एम एस एल किसको देता है, दिल्ली मेट्रो को देता है। तो इनकी डील हुई है कि दिल्ली मेट्रो को 24% सप्लाई कर दिया जाएगा। चलो, world's biggest floating solar power, ये बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सोचें डायरेक्टली क्वेश्चन आ सकता है कि किससे डील हुई है, दिल्ली मेट्रो से हुई है, कितना परसेंट देंगे, 24% देंगे, प्रोडक्शन कितना है, 750 मेगावाट, कहां पर, रीवा। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पावर प्रोजेक्ट कौन सा है, तो आर यू एम एस एल ही है, तो Rewa ultra mega solar limited. चलिए नेक्स्ट बात करें, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर प्लांट, तो ये भी मध्य प्रदेश में है, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग। अब आप बोलोगे कि सर अभी तो आपने बोला कि ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा है, जब ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा है तो ये दुनिया का सबसे बड़ा जो है तो ये पहले आना चाहिए ना उससे, नहीं, समझिएगा ये फ्लोटिंग है, ये फ्लोटिंग है ना, तो ये फ्लोटिंग की कैटेगरी में सबसे बड़ा है। तो अच्छे से सुनना है, ये जमीन पर लगा हुआ है, जमीन पर लगा हुआ है, तो दुनिया के जो अधिकतर जो सोलर पावर प्रोजेक्ट है वो जमीन पर ही लगे हुए हैं। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जमीन पर लगा हुआ जो पावर प्रोजेक्ट है वो आर यू एम एस एल है। जबकि फ्लोटिंग की बात करें तो दुनिया में सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट कौन सा है, तो वो है आपका खंडवा में जो ओमकारेश्वर है, वहां पर 600 मेगावाट का जो प्लांट है वो सबसे बड़ा है ना। दिख भी रहा होगा ये 750 है, ये 600 है, तो निश्चित रूप से इन दोनों को कंपेयर करेंगे तो ये बड़ा है, है ना, ये बड़ा है। लेकिन फ्लोटिंग की कैटेगरी में सबसे बड़ा ये है ओमकारेश्वर खंडवा 600 मेगावाट। 600 मेगावाट भी आपको दिमाग में रखना है। अच्छा, सोलर मैन या सोलर गांधी ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? चेतन सोलंकी को बोलते हैं, जो मध्य प्रदेश के खरगोन से। इनका भाई साहब का जीवन निकल गया, इनने बहुत प्रयास किए गांव गांव में सोलर पावर प्रोजेक्ट को फैलाने में। ऐसे ऐसे गांव जहां पर बच्चे बेचारे स्कूल जाते थे, गर्मी में बैठे रहते थे, वहां पर इन्होंने जा जाकर जो सोलर पैनल, जो सोलर इन्होंने लालटेन वगैरह बनाई है और भी जो इन्वेंशन सोलर प्रोजेक्ट्स में की हैं वो जाके बांटे हैं। इनको बहुत ज्यादा इंटरनेशनल रिकॉग्निशन मिला है, बहुत फंडिंग मिली है, बहुत सारे इंटरनेशनल अवार्ड्स मिले हैं और इनको सोलर मैन या सोलर गांधी ऑफ इंडिया बोलते हैं। ये बात ठान ली है कि इनको गांधी ग्लोबल सोलर यात्रा इन्होंने एक शुरू की थी, तो इन्होंने ये ठान लिया है कि मेरे को चाहिए सोलर स्वराज, कि भाई हर गांव में ये सोलर पावर मौजूद हो, कोई भी ऐसा गांव नहीं हो जहां, जहां पे विदाउट इलेक्ट्रिसिटी मौजूद हो। सिर्फ इंडिया ही नहीं, इनका प्रोजेक्ट दुनिया में फैला हुआ है। तो ये है सोलर मैन ऑफ इंडिया जिनको हम कहते हैं चेतन सोलंकी, और कितने गर्व की बात है ये मध्य प्रदेश के खरगोन से। नेक्स्ट बात करेंगे, recently which department of MP has been awarded wow award Asia 2022। अब देखो अवार्ड का नाम क्या है, वाओ अवार्ड एशिया। पहली नजर में आपको लगेगा कि क्या बेवकूफी वाला अवार्ड है, नहीं, लेकिन काम का अवार्ड है। मैं आपको बताता हूं क्या है। दरअसल हुआ ये, हुआ ये कि एक, एक म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल भोपाल में आयोजित हुआ जिसका नाम था गिफ्लिफ। गिफ्लिफ उसका शॉर्ट फॉर्म है। अब इसके पहले सुन लीजिएगा म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल में हुआ क्या। इस म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल में जो कि ये ड्राइव इन सिनेमा बोलते हैं, अभी आपने सुना हो अगर भोपाल में ये मौजूद है। इसमें क्या होता है, इसे बहुत बड़ा ग्राउंड होता है और लोग अपनी कारों में बैठकर आराम से अंदर बैठकर जो भी सामने पिक्चर चल रही है या यहाँ पे जो गिफ्लिफ म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल था वो देख सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, आप अपनी कारों में बैठे रहो और वहीं से आप अंदर से देखो। तो अभी कुछ दिनों पहले जब ये, अ, गंगूबाई जो पिक्चर आई थी वो भी यहाँ पर लगी हुई थी, ड्राइव इन सिनेमा बोलते हैं। अब सुनिएगा, तो गिफ्लिफ का म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल आयोजित हुआ था भोपाल में, इसी ड्राइव इन सिनेमा में भोपाल में, ठीक है ना। अब हुआ ये कि बड़े-बड़े कलाकार उसमें आए, लेकिन अवार्ड क्यों मिला है इस पर्टिकुलर इवेंट को? अच्छा, ये इवेंट करवाया था मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड ने और मध्य प्रदेश टूरिज्म डिपार्टमेंट को ही ये अवार्ड क्यों मिला? डिपार्टमेंट को अवार्ड इसलिए मिला है क्योंकि सारे कोविड के रूल्स इन्होंने अच्छे से फॉलो किए थे, सोशल डिस्टेंसिंग और भी जो दूसरे कोविड प्रोटोकॉल्स थे, और इतना सेफ, सेफली वो करवाया कि अवार्ड मिला है। तो कैटेगरी अभी मैं आपको बता देता हूं, है ना, तो अब हम लोग उसको पढ़ देते हैं, आइए अच्छे से सुनेंगे। सबसे पहली बात, वाओ अवार्ड एशिया 2022 कहां पर हुआ? Jio world convention centre Mumbai. ये भी क्वेश्चन आ सकता है, ये भाई नया नया इनॉग्रेट हुआ है जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर। आपको मालूम है अंबानी बहुत पैसा भाई, Jio world convention centre Mumbai में। और वहीं मुंबई में हमने देखा कि मध्य प्रदेश टूरिज्म डिपार्टमेंट को गिफ्लिफ drive in music festival organise करवाने के लिए, बिल्कुल कोविड सेफ्टी के साथ ऑर्गेनाइज करवाने के लिए अवार्ड दिया गया। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, किसने अवार्ड दिया है? तो अवार्ड का नाम बता देना है, वाओ अवार्ड एशिया 2022। दूसरी बात, कौन सी कैटेगरी में मिला है? Best covid safety event of the year में मिला है। तीसरी बात करें तो क्या था festival? Giflif drive in music festival था, ठीक है। अच्छा, अब इधर देखेंगे गिफ्लिफ का फुल फॉर्म क्या है, great Indian film and literature festival. तो आप देख भी रहे होंगे यहां पर लिटरेचर से संबंधित लोग भी आए हैं और यहां पर कॉमेडियन भी आए, जैसे पीयूष मिश्रा साहब हैं, है ना, ये कॉमेडियन है भाई साहब, और भी बहुत सारे लोग हैं। तो आप देख रहे हो बैंड भी है, तो बहुत सारा म्यूजिक और कॉमेडी फेस्टिवल था भोपाल में और सेफ्टी कोविड रूल्स के साथ सब फॉलो किया, इसलिए इनको अवार्ड मिला है। ये जो गिफ्लिफ फेस्टिवल था ये इंडिया का पहला ड्राइव इन कॉमेडी और म्यूजिक फेस्टिवल था जिसमें सारे कोविड के रूल्स को फॉलो किया गया है। 2019 में भी भोपाल में हुआ था।
2022 में भी भोपाल में इसको आयोजित किया है। जबकि जो वाव अवार्ड्स है उनके बारे में बात करें तो एशिया के सबसे बड़े अवार्ड जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में दिए जाते हैं वो वाव अवार्ड ही है। मुझे उम्मीद है यहाँ तक आप मेरे साथ बने हैं। चलें आगे बढ़ने से पहले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखने से पहले कुछ बात करें तो हाल ही में हमने यूनिट फोर मेंस में शुरू किए। काफी बच्चों का बोलते बोलते बच्चे सर मेंस मेंस, क्योंकि अभी प्री हो गया तो सर मेंस की बात करते तो भाई मेंस का ही कोर्स है। मेरे को पर्सनल भी मैसेज आते हैं कि सर मेंस शुरू करिए। भाई मेंस ही शुरू किया हुआ है, प्री थोड़ा ना शुरू किया अभी, अभी मेंस ही चल रहा है। तो मेंस में ही जो Paper 1 Part A Unit 4 है वही चल रहा है, जिसके अंतर्गत इंडिपेंडेंस मूवमेंट इन मध्य प्रदेश, इसके अलावा art, literature, festival, world heritage site, Madhya Pradesh tourism, तो ये पूरी चीज हमने शुरू की है यूनिट 4 और लाइव क्लास इसकी ऑलरेडी चालू है। और अगर आपको लाइव क्लास से जुड़ना है तो ये जो लिंक है व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, इससे जुड़ के आप लाइव क्लास वाले ग्रुप से जुड़ सकते हैं। अगर आप रिकॉर्डेड कोर्स चाहते हैं कि सर लाइव नहीं चाहिए रिकॉर्डेड कोर्स चाहिए, तो फाइव ट्वेंटी रुपीज में आपको रिकॉर्डेड कोर्स मिलता है। 3 5 11 मार्क्स के पैटर्न में ये पूरा कोर्स बना हुआ है और पर्सनली मैंने ही पढ़ा है। तो 3 5 11 मार्क्स के क्वेश्चन आंसर्स हम लोग यहाँ पर डिस्कस करते हैं हर टॉपिक के, इसके बाहर आपको नहीं जाना। तो जैसे कोई भी टॉपिक, जैसे इंडिपेंडेंस मूवमेंट की बात करें तो अगर हम सुभद्रा कुमारी चौहान जी को पढ़े तो सुभद्रा कुमारी चौहान जी में 3 5 11 क्या क्या आ सकता है वो डिस्कस करते हैं और फिर अंत में प्रैक्टिस क्वेश्चन भी हम देखते हैं। तो बिल्कुल आपको क्वेश्चन आंसर्स वहीं पे मिल जाते हैं, आपको कोई और किताब नहीं उठानी, बस जो मैंने बताया आपको वो पढ़ना है, याद करना है, लिख लिख के प्रैक्टिस करना है और बस आप थ्रू हो जाओगे। English Medium में कंटेंट रहेगा, जबकि जो डिस्कशन होता है वो इस भाषा में होता है जिसमें मैं अभी बात कर रहा हूँ, यानी हिंदी में। फिर वीडियो क्वालिटी एडजस्टेबल होती है ताकि बच्चा अपने हिसाब से इंटरनेट डेटा को देख के बैलेंस कर ले कि भाई कितना उसके पास डेटा है, फिर वो एडजस्ट कर सकता है। ऑफलाइन वीडियो डाउनलोड हो जाती है ताकि बार बार डेटा लगे ही नहीं। फिर हंड्रेड परसेंट वेरीफाइड डेटा है, एब्सोल्युटली लेटेस्ट है, क्योंकि एक ही समस्या रहती है ना, जो एमपी का जो एमपी सब्जेक्ट है उसमें समस्या रहती है कि लोकल पब्लिकेशन में कई बार डेटा इधर उधर मिलता है। एक ही किताब में कोई डेटा लिखा होगा, दूसरी जगह वो डेटा उसी किताब में दूसरे पेज पर गलत लिख दिया होगा। तो बिल्कुल वेरीफाइड और ऑथेंटिकेटेड डेटा है, तो बिल्कुल सही है। अच्छा, इसके अलावा भी कुछ दिन पहले हमने यूनिट 5 का कोर्स बिल्कुल रिकॉर्ड करके खत्म कर दिया है, तो वो फाइव फिफ्टी रुपीज में रिकॉर्डेड कोर्स अवेलेबल है। सेम उसमें सारे फीचर्स मिल जाएंगे। आप कोई भी जो भी कोर्स देखना चाहें ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वरना ये कोर्स लिंक भी आपके पास मौजूद है। अदर कोर्सेज की बात करें तो अगर कोई बच्चा प्री की तैयारी कर रहा है अभी, तो अगर वो मेंस नहीं पढ़ना चाह रहा है, प्री की तैयारी कर रहा है, तो उसके लिए सबसे अच्छा जो कोर्स है वो है MP unit 1 prelims. MP unit 1 prelims में आपको पूरा MP History मिल जाता है, यहाँ पे पूरा ट्राइब्स मिल जाता है, आर्ट एंड कल्चर मिल जाता है, तो इस यहाँ पे पूरी चीज आपको मिल जाएगी और इसमें टूरिज्म भी मिल जाएगा। तो ये पूरी चीज आपको एमपी यूनिट 1 प्रीलिम्स में मिल जाएगी और साठ लेक्चर का ये कोर्स रहेगा और इसके बाहर आपको कुछ नहीं जाना। सबसे बड़ी यूनिट एमपी की यही है, है ना। तो इसमें पंद्रह क्वेश्चन आप बिल्कुल एक्सपेक्ट करें एग्जाम में आ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी यूनिट है। इसके अलावा MP polity, MP economy pre plus mains दोनों बने हुए हैं, इसको भी आप देख सकते हैं। जो प्री वाले बच्चे हैं, जो मेंस वाले बच्चे हैं वो यूनिट 4 और 5 के अलावा MP Economy का मेंस भी शुरू कर सकते हैं, वो भी बहुत जबरदस्त यूनिट है। नेक्स्ट बात करें एमपी के अलावा Indian polity pre plus mains भी पूरा उपलब्ध है। जो बच्चे एमपी के अलावा कुछ देखना चाहे तो उनके पास इंडियन पॉलिटी का विकल्प है। चलें तो नेक्स्ट बात करेंगे, हमने ये सब बातें कर ली, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who became the youngest pilot of the country to fly a Falcon jet aircraft. Madhya Pradesh के एक व्यक्ति हैं जिन्होंने अभी हाल ही में फैल्कन जेट एयरक्राफ्ट उड़ाया है और दुनिया में ऐसा करने वाले सबसे यंगेस्ट व्यक्ति बन गए।
आप हैरान रह जाओगे इनकी उम्र जान के, मात्र 20 साल। तो 20 साल में व्यक्ति पायलट बन गए हैं। मैं आपको बताऊं, इनका नाम है पुरेंद्र प्रताप सिंह, ये मध्य प्रदेश के भोपाल से हैं और इनने पढ़ाई तो भोपाल में की, लेकिन आगे जाके जो इनका एयरक्राफ्ट ट्रेनिंग हुई वो न्यूजीलैंड में हुई और फिर ये इंडिया में आया और वहां पे इनने फैल्कन जेट एयरक्राफ्ट उड़ाया। जो फैल्कन जेट एयरक्राफ्ट है वो ये है, पैसेंजर एयरक्राफ्ट है बेसिकली ये। तो देखो 20 साल के पुरेंद्र प्रताप सिंह भोपाल, है ना, 20 साल की इनकी उम्र है और दसॉल्ट एविएशन ने दसॉल्ट एविएशन ने फैल्कन को बनाने में मदद की थी। दसॉल्ट एविएशन जब भी शब्द आए तो आपको राफेल एयरक्राफ्ट याद आ जाना चाहिए, क्योंकि राफेल को बनाने वाली कंपनी भी दसॉल्ट एविएशन है जिसने फैल्कन को बनाने में भी योगदान दिया है। अब क्योंकि हम लोग एयरक्राफ्ट की बात करें, इसने उड़ाया उसने उड़ाया, तो अब हमको एयरक्राफ्ट वाले स्टैटिक क्वेश्चन भी देखने, कुछ करंट वाले भी हैं। आइए, first women pilot to fly any combat aircraft, तो पहली ऐसी महिला जिसने कोई भी कॉम्बैट एयरक्राफ्ट, कोई भी फाइटर एयरक्राफ्ट उड़ाया हो, तो ये बहुत बड़ी गर्व की बात है और बहुत इंपॉर्टेंट बात है हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से। अवनी चतुर्वेदी, ये रीवा से हैं और इन्होंने मिग 21 बाइसन जो प्लेन है वो उड़ाया था और जिसकी वजह से पहली वुमेन पायलट बन गई जिन्होंने कोई भी कॉम्बैट एयरक्राफ्ट उड़ाया हो। जबकि पहली ऐसी वुमेन पायलट जिन्होंने स्पेसिफिकली राफेल उड़ाया हो, तो देखो राफेल भी कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, मिग 21 बाइसन भी कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, है ना, ये फाइटर एयरक्राफ्ट है। पहले किसको उड़ाया गया? मिग 21 बाइसन को उड़ाया गया। किसके द्वारा? अवनी चतुर्वेदी जो रीवा से हैं। और राफेल को उड़ाने वाली पहली वुमेन पायलट कौन है? तो इनका नाम है शिवांगी सिंह और ये वाराणसी से हैं। तो इनका एमपी से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन क्योंकि हम लोग इनको डिस्कस कर रहे थे कि भाई कॉम्बैट एयरक्राफ्ट और राफेल ऊपर दसॉल्ट के फॉर्म में है, तो हमने इनको भी कर दिया। चलें, मध्य प्रदेश की पहली वुमेन बस ड्राइवर, तो ये कौन है? रितु नरवले। कुछ समय पहले भी मैंने आपको बताया था, जब इंदौर में सबसे पहले शुरू किया गया था पिंक बस का कॉन्सेप्ट, जो महिलाओं की बस थी कि भाई सिर्फ केवल महिलाएं यूज करेंगी और ड्राइवर भी फिर महिलाएं चाहिए, तो महिला ड्राइवर कहां से लाएं भाई? तो इसलिए रितु नरवले जी को हमने देखा कि इनने पूरा सीखा और ये पहली women bus driver of Madhya Pradesh बनी। ठीक है, तो फिर इन्होंने पिंक बस चलाना शुरू किया था, तो रितु नरवले इंदौर। अच्छा, एमपी की पहली वुमेन ऑटो ड्राइवर, तो कुछ समय पहले मैंने इनके बारे में बताया था आपको, तलत जहां, ये ऑटो ड्राइवर भोपाल से हैं और खुद सीएम शिवराज सिंह चौहान साहब इनके ऑटो में भी पर्सनली बैठे। तो एमपी की first women auto driver Talat Jahan Bhopal. चले नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है, चले अच्छे से देखते हैं क्योंकि इस बार पांच क्वेश्चन हमने डाले हैं, क्योंकि दिन भी हो गए थे, थोड़ा गैप हो गया था और हमारे पास जो डेटा था करंट अफेयर का क्वेश्चन वो पांच तक आ गया था, इसलिए हमने पांच क्वेश्चन डाल दिए हैं। Which politician from MP participated in the Commonwealth Parliamentary Association Conference held in Canada recently? तो हाल ही में Commonwealth Parliamentary Association Conference Canada में चली रही है 22 से 26 अगस्त। तो नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल आपको याद है, नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल आज हमने रिवाइज किया और लास्ट क्लास में हमारा क्वेश्चन था वो आज रिवाइज भी कर लिया। 22 से 26 अगस्त के बीच में नेशनल साइंस फिल्म फेस्टिवल कहां पर? भोपाल में हो रहा है। और तभी 22 से 26 अगस्त में कनाडा में चल रही कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस। अब क्वेश्चन बोलता है कि मध्य प्रदेश के कौन से व्यक्ति मध्य प्रदेश को रिप्रेजेंट करने इसमें गए थे? तो गिरीश गौतम साहब गए थे। ये है गिरीश गौतम, ये कौन है? मध्य प्रदेश विधानसभा के स्पीकर हैं। तो मध्य प्रदेश विधानसभा के करंट स्पीकर, या हम इनको कहें अध्यक्ष, है ना, तो स्पीकर अध्यक्ष एक ही बात है, तो चेयरमैन ऑफ मध्य प्रदेश विधानसभा या स्पीकर ऑफ मध्य प्रदेश विधानसभा तो एक ही बात है। क्या नाम है उनका? गिरीश गौतम साहब इनका नाम है। चल इनके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले कॉमनवेल्थ क्या होता है? तो ऐसे देश जो पास्ट में ब्रिटेन के कॉलोनीज रहे थे, उनके कंट्रोल में रहे थे, उनका ही ग्रुप अभी कॉमनवेल्थ कहलाता है। कॉमनवेल्थ अभी गेम्स भी हाल ही में हुए थे, तो ब्रिटेन के जो अंतर्गत जो कॉलोनी में, जो जैसे हम लोग ब्रिटेन की एक कॉलोनी थी, ब्रिटेन हमारा मास्टर था, फोर्सफुली हम पर कंट्रोल किया हुआ था, तो ऐसी कंट्रीज कॉमनवेल्थ कहलाती हैं, है ना। कुछ कंट्री तो कॉमनवेल्थ में जाती नहीं कि भाई ये तो बुराई की निशानी, मतलब तुम हम पर कंट्रोल करते थे तो ये तो बुरी चीज थी, हम तुम्हारे गेम्स में पार्टिसिपेट क्यों करें, है ना। तो ऐसा भी होता है, लेकिन इंडिया तो पार्टिसिपेट करता है क्योंकि देखो आज उन सब चीजों का कोई मतलब है नहीं। आज कम से कम जो स्पोर्ट्स जो स्पोर्ट्स पर्सन है उनको कितना ज्यादा लाइमलाइट मिलता है, जो लोग जीतते हैं उनका उनका हम लोग इतना ट्रेनिंग वगैरह में खर्च करते हैं, तो इस्तेमाल तो, तो बड़े बड़े प्लेटफॉर्म पर अगर आप भेजोगे नहीं तो इस्तेमाल कैसे होगा? तो जरूरी है ऐसे गेम्स हो, है ना। और कौन सा ब्रिटेन आज हम पर कब्जा कर सकता है, तो हमको क्यों डरना है। चलो आओ, तो कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस 22 से 26 अगस्त 2022 Canada, role of parliament in sustainable development goals. तो क्यों ये किया गया, क्यों ये कॉन्फ्रेंस हुई, कि यहां पर डिस्कशन क्या था भाई, मेन थीम क्या थी? तो मेन थीम थी कि पार्लियामेंट कैसे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को इंप्लीमेंट करवा सकता है अपने अपने देश में, जो संसद है वो कैसे करवा सकते हैं। तो वही क्वेश्चन, वही थीम थी। और गिरीश गौतम मध्य प्रदेश विधानसभा स्पीकर ने भी पार्टिसिपेट किया था और भी लोगों ने इंडिया से पार्टिसिपेट किया था। खैर अच्छा, क्योंकि हम लोग विधानसभा के स्पीकर की बात कर रहे हैं तो बताएं फर्स्ट विधानसभा के स्पीकर कौन थे? तो कुंजीलाल दुबे। फर्स्ट जो मध्य प्रदेश की विधानसभा थी जो 1956 में बनी, 1956 में जो मध्य प्रदेश की पहली विधानसभा बनी, उसके स्पीकर कौन थे? कुंजीलाल दुबे। कुंजीलाल दुबे साहब को लॉमैन ऑफ एमपी भी बोलते हैं, ठीक है, विधि पुरुष, मध्य प्रदेश के विधि पुरुष, लॉ मैन ऑफ एमपी। अच्छा, first speaker of fifteenth Vidhan Sabha, currently विधानसभा जो चल रही है वो फिफ्टींथ विधानसभा है, पंद्रहवीं विधानसभा है, ठीक है, 2018 से 2023 ये फिफ्टींथ विधानसभा है। और पहले कांग्रेस जीती थी, तो कांग्रेस के स्पीकर कौन बने थे? एनपी प्रजापति साहब। तो first speaker of fifteenth legislative assembly बोलेगा तो एनपी प्रजापति करेंगे। लेकिन आपको मालूम है सरकार गिर गई थी, फिर बीजेपी की सरकार बनी तो बीजेपी का स्पीकर आएगा, तो फिर कौन स्पीकर बने? गिरीश गौतम, जो अभी भी स्पीकर हैं। तो पंद्रहवीं विधानसभा में दो हमने देखा स्पीकर आए, एक first speaker NP Prajapati Congress के, सेकंड स्पीकर बीजेपी के गिरीश गौतम। चलें आर्टिकल्स की बात करें कि स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें कौन से आर्टिकल में मौजूद है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। Article 178, The speaker and deputy speaker of the legislative assembly are elected by the majority of the assembly, है ना। तो जब इलेक्शन होते हैं, जैसे अगले साल मध्य प्रदेश में 2023 में इलेक्शन है, इलेक्शन होंगे, हम लोग वोट डालेंगे और जो 230 विधायक फिर चुन के विधानसभा में बैठेंगे वो डिसाइड करते हैं कि उनका स्पीकर या डिप्टी स्पीकर कौन बनेगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि जिस पार्टी को सबसे अधिक वोट मिले, सबसे ज्यादा विधायक जिस पार्टी के हैं, उनका ही डिसीजन चलेगा, क्योंकि जिसको कम मिले, भाई कांग्रेस को कम मिले या बीजेपी को कम मिले, तो जिसको भी कम मिले उसका व्यक्ति तो स्पीकर बनने वैसे भी नहीं वाला, तो जिनका जीता है वही लोग डिसाइड करते हैं, है ना। तो कुल मिला के असेंबली के लोग डिसाइड करते हैं इलेक्शन के थ्रू। और ये कौन से आर्टिकल में लिखा हुआ है? 178।
में लिखा हुआ है स्पीकर और deputy speaker of legislative assembly of a state are elected by majority of assembly. आप बस इतना दिमाग में रखना, क्वेश्चन आएगा प्रीलिम्स में साफ साफ कि स्पीकर और डिप्यूटी स्पीकर कौन से आर्टिकल में क्रिएट किए गए हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा, कौन से आर्टिकल में एस्टेब्लिश किए गए, इनकी पोस्ट कौन से आर्टिकल में क्रिएट की गई है 178, जबकि रेजिग्नेशन इनका 179 में। रेजिग्नेशन के बारे में पढ़ते हैं, speaker by addressing deputy speaker and deputy speaker by addressing speaker can resign from post. यानी स्पीकर को रिजाइन करना है तो वो डेप्यूटी स्पीकर को रेजिग्नेशन सौंपेंगे कि भैया अब मैं जा रहा हूं, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, यानी अब डेप्यूटी स्पीकर साहब अब आप मेरा काम संभालें क्योंकि मैं तो जा रहा हूं। तो डेप्यूटी स्पीकर ऐसी स्थिति में स्पीकर का कार्यभार संभालता है, और अगर डेप्यूटी स्पीकर को रिजाइन करना हो तो डेप्यूटी स्पीकर स्पीकर को रेजिग्नेशन सौंपेगा। ठीक है, चले तो ये हो गई हमारी बात। ये है गिरीश गौतम साहब। अब हम लोग जल्दी से रिवाइज करते हैं, फिर क्वेश्चन ऑफ द डे पर आएंगे। क्वेश्चन ऑफ द डे के आप लोग जवाब जरूर दिया करें, इससे आपका भी लॉन्ग टर्म तक वो चीज दिमाग में रहेगी और इससे हम भी मोटिवेटेड रहते हैं कि वाह यार बच्चे देखो कितना अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। आइए इधर ध्यान देंगे। तो इंडियन हैंडबॉल एसोसिएशन के हाल ही में जनरल सेक्रेटरी कौन बनाए गए हैं? प्रीतपाल सलूजा साहब बनाए गए हैं। ये मध्य प्रदेश हैंडबॉल एसोसिएशन से भी संबंधित थे। इंडिया का पहला सोलर पावर्ड वैक्सीनेशन सेंटर कहां पर बनाया गया है? ग्वालियर में बनाया गया है। इंडिया का पहला भी ट्रायल स्टेज में चल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग तो wow Asia, wow award Asia 2022 Madhya Pradesh के किस डिपार्टमेंट को दिया गया? टूरिज्म डिपार्टमेंट। क्यों दिया गया? क्योंकि इसने जो गिफ्टलिफ इवेंट कंडक्ट करवाया कॉमेडी म्यूजिक फेस्टिवल भोपाल में, कोविड रूल्स को फॉलो करिए, बहुत अच्छे से सारी डिस्टेंसिंग वगैरह फॉलो की, जिसकी वजह से इसको ये अवार्ड मिला था, है ना। वाओ अवार्ड एशिया 2022 मुंबई में ये अवार्ड इनको मिला है टूरिज्म डिपार्टमेंट ऑफ एमपी को। यंगेस्ट पायलट कौन से बन गए हैं देश की जिन्होंने फैल्कन एयरक्राफ्ट उड़ाया है? तो यंगेस्ट पायलट कौन बन गए हैं? तो पुष्पेंद्र पुरेंद्र सिंह, जो पुरेंद्र प्रताप सिंह जो है उनको ये अवार्ड मिल गया। ठीक है, तो पुरेंद्र प्रताप सिंह को फैल्कन जेट उड़ाने के लिए ये मिल गया है यंगेस्ट पायलट का खिताब। नेक्स्ट बात करें तो कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री एसोसिएशन कॉन्फ्रेंस हाल ही में जो कनाडा में चली रही है, तो इसमें मध्य प्रदेश को कौन रिप्रेजेंट कर रहे हैं? गिरीश गौतम साहब जो स्पीकर हैं मध्य प्रदेश के करंटली। इनसे पहले कौन थे पंद्रहवीं विधानसभा में? एनपी प्रजापति साहब थे। तो हमने देख लिया गिरीश गौतम साहब रिप्रेजेंट करने गए हैं। चलें नेक्स्ट बात करते हैं, क्वेश्चन ऑफ द डे पर आते हैं। तो हाल ही में मैंने आपसे एक क्वेश्चन आपको करवाया था, मुझे उम्मीद है आपको याद होगा। देखें क्वेश्चन क्या है, where has chief minister Chouhan announce to establish Veer Bharat Smarak. तो अभी जब आजादी की बात है, है ना, आजादी के दिन की बात है, फिफ्टींथ अगस्त की बात है, तो सीएम शिवराज सिंह चौहान साहब ने अनाउंस किया कि हम लोग वीर भारत स्मारक बनाएंगे। और यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पे जो भी मध्य, जो भी देश के क्रांतिकारी लोग रहे हैं उनके स्टैचू लगाए जाएंगे, उनके अचीवमेंट, उनने क्या किया और उनका ओवरऑल जो कंट्रीब्यूशन था उसको अलग-अलग ऑडियो विजुअल फॉर्म में दिखाया जाएगा। ये मध्य प्रदेश की एक सिटी कौन से में स्थापित किया जाएगा यही आपको बताना है। क्या इंदौर, क्या भोपाल, क्या रतलाम, क्या विदिशा, कहां पर किया जाएगा वही आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। इसका जवाब लोग जरूर दीजिएगा। वीर भारत स्मारक। चलिए तो खत्म करने से पहले इंडियन पॉलिटी का कोर्स आप देख सकते हैं, MP polity 399, economy of Madhya Pradesh 520, सारे कोर्सेज आपको अवेलेबल ऐप पर मिल जाएंगे। अगर आपको अच्छी लगी है क्लास तो बिल्कुल आप उन तमाम लोगों को इससे जोड़ने का प्रयास करें जिनको आपको लगता है कि जुड़ने से उनको भी फायदा पहुंचेगा। चलें इसके अलावा आप जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि कोई भी फीडबैक हो, कोई भी इंप्रूवमेंट हो, सजेशन हो तो आप जरूर बताइएगा, है ना। मुझे उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी होगी। आप सभी बच्चे जा सकते हो कि bye bye, thank you, tata, see you again.